आप देख रहे हैं भी एच पी सी नियूज नमस्कार स्वागर आपका मेरा नाम है विपिन वेबार्थ मानहानी केस में होंगरे सनेता राहूल गांधी की ओर से दायर अपरादिक उन्हे रिक्षन याजका पर गुजाराथ हाई कोट में सुनवाई चल लही है सूरज जिले की एक कोट ने मोधी सरने मामले में दायर किये गए अपरादिक मानहानी के एक मामले में दोसी पाते हुए राहूल गांधी को दो साल की सजा सुनाई थी जस्टिस हेमंत एम वांचक की पीट के समख शिकायत करता पूनेस मोधी की ओर से वरिष्ट अदिवक्ता मिर्बम नानावटी पेश हुए उन्होंने कहा कि अपरादों की गंभीरता सजा इस इस्तरबर नहीं देखी जानी चाहिए उनकी आयोगता कानून के तहत हुई है इस बीच जज ने एक आदेश पारित किया जिसमें ट्रायल कोट को उनके सामने मूल रिकॉर्ड और माम लिगी कारवाई पेश कन्ने को निर्देश दिया गया नानावटी ने का आगे राहूल गांदी को कोट ने आयोग नहीं ठेरा है अयोगता संसद की ओर से ही बनाए गए कानून के संचालन के कारण हुई है उनका मुख निवेदन यह है कि वे आठ साल के लिए राजनितिक केरियर से बाहर हो जाएंगे उन्होंने राहूल गांदी की एक प्रेस कॉन्फरेंस से सम्मंदित एक समाचार रिपोर्ट पढ़ी जिसमें राहूल गांदी ने वे कथित तोर पर कहा कि मैं गांदी हूँ सावर कर नहीं हूँ और माफी नहीं माँगा शिकायत करता के वकील ने कहा कि उन्होंने कहा कि वह सजा जेल से नहीं जनने वाले हैं और वह जीवन भर के लिए अयोग ठहराए जाने पर भी पीछे नहीं हटने वाले हैं यह उनका साज़गिनिक स्टेंड है लेकिन यहां कोट के सामने उनका स्टेंड अलग है अगर आपका यही स्टेंड है तो यहां कोट में याचका के साथ ना आएं उन्हें रूति हुए बच्चे के जैसा नहीं होना चाहिए या तो साजजने के रूप से किये गए अपने स्टेंड पर टिके रहना चाहिए आपकी मनसा कुछ और थी नाना वटी ने कहा कि उनके खिलाफ कुल बारे मामले मानहानी के हैं पूरे कोट में सावर कर कोड़े कर की गए टिपड़ी के संबन्द में उनके खिलाफ अन्य शिकायत हैं वह एक राश्ची राज़ितिक पार्टी के नेता हैं जिसने देश पर 40 साल शासन किया है लेकिन अगर वैं इस तरह के बियान दे रहे हैं तो उन्हें सबक सिखाया जाना चाहिए उन्होंने सौरी भी नहीं कहा है उनकी और से कोई इस पस्टी गरन नहीं दिया गया है उन्होंने कहा है कि माफी नहीं मांगनी है तो ना मांगें ये आपका हक है लेकिन फिर ये हल्ला क्यों है पूने स्मोधी स्माम्दे मैं पीडित वक्ती हूँ अपराद घंबीर है संसद भी यहीं कहती है दोस्चिद्धी पर इस्थरगन के उनके आवेधन की अनमती नहीं दी जानी चाहिए आवेधन को खारेज किया जाना चाहिए वरिष अदिवक्ता विसेक मनु सिंग्भी ने राहुल गांडी की ओर से कहा कि CRPC की धारा 389 के तहर सजाबा रोग लगाने की परिक्षा असाधारन परिस्तितियां है धारा 389 CRPC किसी व्यक्ति के दोसी होने या ना होने से सम्मंदित नहीं है लेकिन यह सुविदा के संतुलन के बारे में है अभी के लिए सिर्व इतना है नमस्कार रोज की ताजा खबरे सुनने के लिए सस्क्राइब करें बी एच्पीसी न्यूस चैनल साथी रोज के नोटिफिकेशन जानने के लिए दबाए बेल आइकन साथी हमें अपनी राय देने के लिए हमारी वीडियो पर क अपनी के लिए हमारी रोज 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 के लिए हमार